नमस्कार, मैं हूं vinay pathak, ab news में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं आज की कुछ प्रमुख खबरें। महाराष्ट्र सरकार में मंत्री और कांग्रेस नेता नितिन राउत ने संजय राउत पर पलटवार करते हुए कहा कि वह भारतीय जनता पार्टी के साथ थे, तब उसके खिलाफ बयान देते थे, लेकिन हम इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम ईंट का जवाब पत्थर से देना जानते हैं।
श्रीमती इंदिरा गांधी हमारी नेता थी और वे हमारी आदर्श भी है। ऐसे नेता के बारे में इस प्रकार का निंदनीय वक्तव्य करना हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। मुझे पता है कि शिवसेना के प्रवक्ता संजय राउत इसके पहले भारतीय जनता पार्टी के साथ सरकार में रहते वक्त उन पर टीका करते आए हैं, लेकिन वो अगर ये समझते होंगे कि हम उनके जैसा सुन लेंगे, ये हमको बर्दाश्त होने वाला नहीं है। हम ईंट का जब जवाब पत्थर से देना जानते हैं। अगर हमारे नेता के बारे में कोई इस प्रकार का वक्तव्य करेगा, उस वक्तव्य को हम बिल्कुल किसी भी प्रकार से सहन नहीं करेंगे।
यानी कि कुल मिलाकर कहा जाए, शिवसेना और कांग्रेस के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। जिस तरह से शिवसेना और कांग्रेस के बीच खटास बढ़ती जा रही है, उससे लगता है कहीं ना कहीं शिवसेना और कांग्रेस की दूरियां कम होने की बजाय आने वाले समय में बढ़ती जाएंगी। ab news में खबरों का सफरनामा करते हैं समाप्त। vinay pathak को दीजिए इजाज़त। हम फिर मिलते हैं नई खबरों नए सफ़र के साथ। लेकिन चलते चलते गुजारिश, विनती, अनुरोध, यदि आपके आसपास कोई समस्या है या फिर कोई घटना घटित हुई है और आप उसे हम तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमारी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे नंबर पर सीधे संपर्क कर सकते हैं। साथ ही चलते चलते आपसे गुजारिश, विनती, अनुरोध, हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद, नमस्कार।